नमस्कार दोस्तू टामाटर के बाद अब प्याज के दाम लोगों के आखों से आंसू निकालने की तैयारी में है राजधानी दिल्ली के रिटेल मार्केट में प्याज 50-60 रुपे प्रेती किलो मिल रहा है जबकि एक हपते पहले 30-40 रुपे प्रेती किलो ग्राम के हिसाब से बिकरा था एक हपते में 50 फीसदी तक प्याज मेहना हो चुका है दिस्वंबर में नई फसल के आने से पहले मेहने प्याज से रहात मिलने की संभावना नहीं नजरा रही है प्याज की कीमतों में बड़ोतरी का सिलसला अगले कुछ दिलों तक जारी रह सकता है और बता दे कि दिपावली तक प्याज 100 रुपे प्रेती किलो बिक सकता है रिटेल भाव 100 रुपे प्रेती किलो बिक सकता है तोकि इस समय भी 50-60 रुपे प्रतिकलों के हिसाब से दिल्ली के अंदर प्याज भिक रहा है वैसे हम आपको अलग-अलग राज्य में प्याज का अलग-अलग भाव है लेकिन दोस्तो 40 रुपे प्लस है यानि कि 40 रुपे से उपर इस समय भाव चल रहा है सरकार ने अपने बफर स्टोक से NCCF और नेफेड के जरिये प्याज बेचने का एलन किया था सरकार प्राइज इस्टेबलाइजेशन फंड के जरिये प्याज का बफर स्टोक भी खड़ा किया है जिससे प्याज की कीमतों में जादा उच्छाल ना आए और उभोगताओं को भी राहत दी जा सके प्याज के एक्सपोर्ट पर भी नकेल कसनी के लिए 40 फिस्दी का एक्सपोर्ट ड्यूटी भी लगा दिया पर इसके बावजूद रिटेल मार्केट में प्याज की कीमतों में बढ웃री का सिंसिला लगातार जारी है प्याज की कीमतों में बढ웃री तब देखने को मिल रही है जब नवमर 2030 में उत्तरभारत के पिर्मुक राज्य में विधान सबाचुनाव है ये वो राज्ये हैं जहां प्याज की खपत जादा होती है प्याज की कीमतों में तेज उच्छाल से सतधारी दल को चुनावी नुक्सान भी हो सकता है विपक्षी दल कांग्रेश ने अभी से प्याज की कीमतों में उच्छाल के बाद अपने सोसल मीडिया हैंडल के जरी अब इसे ही सरकार पर निशाना साधना शुरू कर दिया है तो अब तक कि सबसे बड़ी ख़वार इस वक्ता रही है प्याज भाव को लेकर बता दे कि 15 दिन पहले प्याज 30 से 35 रुपे प्रती किलो बिक रहा था लेकिन दुस्तो अब 85 से 60 रुपे प्रती किलो पहुँच गया है और आने वाले दिनों में और महंगा हो सकता है दिपावली तक 80 या दुस्तो 100 रुपे प्रती किलो के हिसाब से भी प्याज भिक सकता है अब दोस्तो मंडियों में नई प्याज आने का इंतिजार किया जा रहा है उसके बाद ही दोस्तो नए भाव खुले हैं दोस्तो आप सभी से विद्टी है कि आप मारी वीडियो किस सहर से देख रहे हैं और आपके सहर में प्याज क्या भाव खुला है कॉमेंट में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें जहीं जे भार दोस्तो